आज के video में Amphibia वर्ग पर आधारित टोटल MCQ आपको समझाएंगे, तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन को लेते हैं। मिडवाइफ टोड है एलाइट्स, पाइपा, ब्यूफो, डिस्कोग्लॉसस। कौन सा आंसर इसमें सही होगा? मिडवाइफ टोड इज पहला वाला सही होगा, एलाइट्स है। जो एलाइट्स है इसी को मिडवाइफ टोड कहा जाता है और यह अधिकांश रूप से यूरोपीय देशों में पाया जाता है, यूरोपीय जो देश होते हैं। और इसके नर में पैतृक संरक्षण के गुण पाए जाते हैं। जो इसका नर होता है, जो मेल होता है, उसमें पेरेंटल केयर के गुण पाए जाते हैं। और यह टैडपोल की उत्पत्ति का निषेचित अंडों को अपनी जांघ के पास सुरक्षित रखता है, जांघ के पास में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक का अंडाणु होता है, the egg of frog is, कौन सा ऑप्शन सही होगा? सोचिए और जल्दी से बताइए कि मेढक का अंडाणु होता है। तो आंसर इसमें सही होगा डी, दूरस्थ पीतकी होता है, टीलोलेसिथल होता है या दूरस्थ पीतकी। आपको बता दें कि जो अंडा होता है या ओवम होता है उसमें जो पीत होता है यानी यॉक जो होता है, यॉक के वितरण के आधार पर अंडे कई प्रकार के होते हैं। जो अंडे में यॉक जो पाया जाता है, जो पीत पाया जाता है, उसके आधार पर अंडे कई तरह के होते हैं। और इस आधार पर मेढक का जो अंडाणु है वो दूरस्थ पीतकी होता है या टीलोलेसिथल होता है, जिसमें यॉक एक तरफ होता है, एक तरफ यॉक पाया जाता है, जिसे वर्धी गोलार्ध कहते हैं या वेजिटल हेमिस्फीयर कहा जाता है। और दूसरी तरफ जंतु गोलार्ध होता है जिसे एनिमल हेमिस्फीयर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक में ग्लॉटिस का नियंत्रण किन पेशियों के द्वारा होता है? In frog glottis is controlled by the muscles of, सोचिए और बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। ऑप्शन सही होगा इसमें से सी, एरिटेनाइड कार्टिलेज। आपको बता दें कि जो मेढक है इसकी मुख गुहा के आधार तल पर दो वॉक कोष पाए जाते हैं, दो वोकल कार्ड्स पाए जाते हैं। और मेढक में एक अनुदैर्ध्य या कह लीजिए कि एक लॉन्गिट्यूडनल स्लिट पाई जाती है जिसे ग्लाटिस कहा जाता है, ग्लाटिस। और इसी के माध्यम से ग्रास नली ग्रसनी में खुलती है या लैरिक्स जो होती है वो फेरिक्स में खुलती है। और एरिटेनाइड कार्टिलेज के द्वारा ग्लाटिस का नियंत्रण होता है, कंट्रोल्ड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादविहीन उभयचर किस गण से संबंध रखते हैं? Limbless amphibians belong to the order. Answer इसमें कौन सा सही होगा?
आंसर सही होगा पहला जिम्नोफियोना। आपको बता दें कि जिम्नोफियोना या इसे एपोडा गण कहा जाता है, एपोडा, और इस गण के अंतर्गत पाद विहीन उभयचर आते हैं, लिम्बलेस उभयचर या Amphibians आते हैं, और इनकी लगभग में पचपन प्रजातियां पाई जाती हैं। लेक्चर मैंने आपको समझाया था। और उदाहरण के रूप में अगर देखा जाए तो इथियोफिस इसी के अंतर्गत आता है, और जो इसमें से एन्यूरा है, एन्यूरा के अंतर्गत पूंछहीन, जिनमें पूंछ नहीं होती है, जबकि यूरोडीला के अंतर्गत पुच्छ युक्त यानी पूंछ युक्त उभयचर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाद विहीन Amphibia प्राणी किस ऑर्डर में रखे गए हैं? देखिए क्वेश्चन पूछ लिया गया, किस ऑर्डर में? Limbless amphibians are placed in order, तो कौन सा ऑर्डर होगा? जिम्नोफियोना होगा। अभी इसी से संबंधित क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पाद रहित उभयचर है? अब उस उभयचर जंतु का नाम बताना है जो पाद रहित होता है। Which of the following is a limbless amphibian? Answer इसमें सही होगा पहला इथियोफिस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक में मेरु तंत्रिकाओं की संख्या होती है सात जोड़ी, आठ जोड़ी, नौ जोड़ी, दस जोड़ी। The number of spinal nerves in the frog is, answer सही होगा इसमें टेन पेयर यानी दस जोड़ी होती है। मेढक में मेरु तंत्रिकाओं की संख्या दस जोड़ी पाई जाती है, यानी मेरु तंत्रिकाएं या स्पाइनल नर्व दस जोड़ी पाई जाती हैं, और इनमें कपाली तंत्रिकाओं की संख्या भी दस जोड़ी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक में कपाल का फर्श बनता है एक बड़ी टी आकार की अस्थि के द्वारा, जिसे कहा जाता है। In frog the floor of the cranium is formed by the large by a large T shaped bone called the, answer इसमें सही होगा डी पैरास्फेनॉइड के द्वारा। आपको बता दें कि मेढक में कपाल का संपूर्ण फर्श, इंटायर फ्लोर जो होती है, वो एक बड़ी सी पैरास्फेनॉइड अस्थि के द्वारा ढकी होती है, और यह अस्थि कपाल की फर्श को दृढ़ता प्रदान करती है, कठोरता प्रदान करती है, और इसका आकार डैगर या उल्टे टी जैसा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक में हृदय धड़कन की दर होती है। हृदय धड़कन की दर कितनी होती है? चौसठ, बहत्तर, पचहत्तर या पचास बार प्रति minute. Rate of heart beat in frog is, answer सही होगा इसमें से पहला चौसठ बार प्रति मिनट होती है। यानी मेढक में प्रत्येक हृदय चक्र या कार्डियक साइकिल लगभग जीरो दशमलव नौ चार सेकंड में पूरा होता है, और इस प्रकार मेढक में हृदय स्पंदन की दर चौसठ बार प्रति मिनट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डक्टस बोटैलिस उपस्थित होता है। Ductus Botalli is present in, आंसर सही होगा इसमें से पहला राना में, राना टिग्रीना यानी मेढक में। तो Amphibia में चार जोड़ी महाधमनी आर्क उपस्थित होते हैं, एरोटिक आर्क पाई जाती हैं। और तीसरी, चौथी तथा पांचवी व छठी जोड़ी में पांचवी अल्प विकसित या अनुपस्थित होती है और चौथी जोड़ी पार्श्व महाधमनी या रेडिक्स से जुड़कर डक्टस बोटैलिस का निर्माण करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक में वाई के आकार की हड्डी होती है। वाई आकार की in frog Y shaped bone is, answer इसमें सही होगा बी, टेरिगॉइड होती है, टेरिगॉइड। आपको बता दें कि मेढक के मुंह के ऊपरी जबड़े में जो अपर जा होता है उसमें छह जोड़ी हड्डियां होती हैं जो आपस में मिलकर मैक्सिलरी आर्क बनाती हैं, मैक्सिलरी आर्क। और इसका बाह्य भाग प्रीमैक्सिला, मैक्सिला तथा क्वाड्रोट्रोजुगल से, जबकि अंतःभाग पैलेटाइन, स्क्वैमोसल तथा टेरिगॉइड से बना होता है। और मेढक में टेरिगॉइड हड्डी वाई के आकार की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक की आदर्श कशेरुका का सेंट्रम होता है। The centrum of a typical vertebra of frog is, कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन सही होगा बी, अग्रगर्ती होता है, अग्रगर्ती। आपको बता दें कि मेढक की आदर्श कशेरुकाओं में एक बड़ी छिद्रयुक्त रिंग जैसी संरचना होती है, रिंग लाइक स्ट्रक्चर होता है, जिसे न्यूरल कैनाल कहते हैं, न्यूरल कैनाल। और स्पाइनल कॉर्ड यहीं से होकर गुजरती है। इस रिंग के अधर पर स्थित मोटा तथा ठोस छड़ जैसा या रॉड लाइक भाग सेंट्रम कहलाता है और यह सेंट्रम अग्रगर्ती होता है। इसका आगे का भाग अवतल और पीछे का भाग उत्तल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक की आठवीं कपाल तंत्रिका मस्तिष्क को किस अंग से जोड़ती है? Eight cranial nerve of frog connects in the brain to, option सही होगा इसमें से बी, कान से जोड़ती है, कान। आपको बता दें कि आठवीं कपाल तंत्रिका को श्रवण या ऑडिटरी तंत्रिका कहते हैं, ऑडिटरी तंत्रिका। और यह संवेदी तंत्रिका होती है, यह सेंसरी नर्व होती है और यह मस्तिष्क को कान से जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक में अग्रपाद का अंगुलास्थि सूत्र होता है। अग्रपाद का अंगुलास्थि सूत्र क्या होता है? तो देखिए इसमें ऑप्शन सही होगा कौन सा? Digital formula of four limbs in frog is पहला वाला जीरो दो दो तीन तीन होता है। आपको बता दें कि मेढक का जो आगे का पैर होता है उसमें अंगूठा अनुपस्थित होता है, अंगूठा नहीं पाया जाता है और इसीलिए इसका ये सूत्र होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सोलोटल लार्वा संबंधित है। एक्सोलोटल लार्वा बिलोंग्स टू, कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन इसमें सही होगा बी, उभयचरों से संबंधित है। आपको बता दें कि एक्सोलोटल लार्वा एम्फीबिया या एम्फीस्टोमा से संबंधित है और इनमें नियोटनी अवस्था पाई जाती है, नियोटनी स्टेज पाई जाती है और थायरॉक्सिन की कमी के कारण इनके लार्वा में रूपांतरण नहीं होता है, इनके अवयस्क में ही यौन परिपक्वता आ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियोटिनी पाई जाती है। देखिए आगे क्वेश्चन, तो neoteny is found in axolotl larva में नियोटिनी पाई जाती है। नियोटिनी क्या है अभी आपको बताया था, एक्सोलोटल लार्वा में पाई जाती है और थायरॉक्सिन की कमी के कारण इनके लार्वा में जो रूपांतरण होता है वो नहीं होता है, मेटामॉर्फोसिस नहीं होती है और इनके अवयस्क में ही यौन परिपक्वता आ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिंभक जनन देखा जाता है। नियोटेनी इज ऑब्जर्व्ड इन, डिंभक जनन यानी नियोटेनी, तो आंसर सही होगा इसमें से पहला एम्पीस्टोमा में देखा जाता है और एम्पीस्टोमा लार्वा को एक्सोलोटल लार्वा कहा जाता है और इसमें लार्वा अवस्था में ही जनन प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है। कहने का मतलब यह है कि इसका कायांतरण नहीं होता है और यह वयस्क में परिवर्तित हुए बिना ही, वयस्क बने बिना ही जनन योग्य हो जाता है और ऐसी जनन प्रक्रिया को डिंभक जनन या नियोटिनी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सोलोटल डिंभक दर्शाता है। एक्सोलोटल लार्वा एक्सिबिट्स, आंसर इसमें सही होगा सी, डिंभक जनन तथा छद्म जनन दोनों दर्शाता है। आपको बता दें कि एक्सोलोटल लार्वा कुछ Amphibians में पाया जाता है और यह लार्वा अवस्था में जनन करता है। लार्वा अवस्था में जनन की क्रिया छद्म जनन कहलाती है और इसके लार्वा अवस्था में ही शारीरिक रूप से बने रहने तथा लैंगिक विकास जनन योग्य होने की घटना नियोटिनी कहलाती है। कई बार आपको बता चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ी आरबीसी किसमें पाई जाती है? Largest RBC are found in, answer सही होगा इसमें से सी, एम्फियूमा में पाई जाती है। एम्फियूमा में सबसे बड़ी या लार्जेस्ट आरबीसी पाई जाती है और प्रोटियस जो होता है इसमें भी पाई जाती है। आशा है आप सभी लोगों को सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे। समझ में आए हों तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।